नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का हमारी सीटूब चैनल इस्टड़ी वित्रफी पर प्यार बच्चो आज के इस लेक्चर्स में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 के हिस्ट्री के कुछ इस इमपोटेंट कोचन जो कि आपके फाइनल इग्जाम के लिए काफी ज्यादा इमपोटेंट होने वाला है चलिए स्टार्ट करते हैं चैनल पर जो भी इस्ट्रेंट नहे है प्लेज आज के इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक करके चैनल को एक ब भारत आया था ये सवाल आपसे पूछे जा रहे है पहला नबर कोचन टाइम बेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे सिर्फ कोचनस अंसर की बात करेंगे अलबरुनी जो है इसके साथ भारत आया था तो याद रखेंगे मोहमद गजनभी के साथ याद रखिएगा मोहमद कोचनस में आपको एंसर इंकलूड किये जाएंगे ताकि आपका डिश्टर्ब नहीं हो और आप जो है लगातार इसका प्रैक्टिस कर सेके अगला नमर सवाल है कि इब तूता जो है किस देश के निवासी थे थोड़ा नाम में डिफकल्टी है याद रखेंगे कोचनस को प अगला नमर सवाल क्या है कि इबन बतूता ने अपने यात्रा का बिवरन किस भासा में लिखा था बताएगा अपने यात्रा का बिवरन किस भासा में लिखा था इन्हों ने तिन नमर कोचनस का क्या एंसर आरा फटावर से एंसर जो है कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास किजेगा वीडियो को सेर करके और लाइक कर दीजेगा तो इबन बतूता ने अपने यात्रा का वीवरण किस भासा में लिखा था तीन नमर सवाल का जो जबाव आ रहा है वो अर्भी आ रहा है जो कि बिल्कुल अप्सिंस नमर्ड णी होगा एरभी याद रखेगा ओपसस नम डी और आई अंसर होगा गुपत काल के अगर बात करेंगे किस सासक ने अपनी राजधानी परवर्तित किया बलवन ने मुहम्मद तुगलक ने या अलावदीन खिल अकबर तो याद रखेंगे मुहम्मद तुगलक मुहम्मद तुगलक याद रखेंगा options नमबर यहाँ पर बी जो होगा इस प्रशन का right answer होगा options नमबर बी next questions क्यों अगर चले तो काफी important questions से ध्यान देंगे इस परकार के प्रशन जो है आपसे बार बार पूछे जाते हैं और 100% जो है इस बार भी पूछे जाने की समावना बनती है छे नमर सवाल है वासको डिगामा कब भारत पहुंचा था यह सवाल जवाब है और इसका answer तो आपक अगला नमर सवाल है कि भारत ने जिन तीन भासाओं के गरंथ की अर्वी भासा में हुए अनवादों से अलब बरूनी परचित था वह थी वह कौन कौन सी भासा थी तो याद रिखिएगा संस्किल्ट जो कि हमारी प्राचीन भासा मानी जाती है पाली एबम प्राकिर्टिक और यहाँ पे ए जो होगा इस प्रशन का राइट एंसर होगा और यह सभी के सभी को चंस मैं बता रहा हूँ आपके लिए काफी जादा इंप्रेंट है याद करके जरूर रखे फाइनल टेस्ट यानि फाइनल एक्जाम के लिए आपके यह लाबकारी होने वाला है आठ नम nemo A याद रकिएगा options nemo A जो होगा इस प्रशन का रहाइट एंसर होगा अगला नबर सवाल क्या है कि अनेक विदेशी याथ्रियो में भारत के जिन II देशों को असमानने माना है वह है भारत चे बहारत के जिन II उस्युआ मना है वो क्या है दूत तथा अंडे नारेन तथा नुट कर लीजे को इस वीडियो को दोबारा देखना पड़ेगा दोबारा एक वीडियो को अगर आप देखते हैं तो उमिद ही है कि सारे के सारे कोचंस आपको याद हो जाएंगे कि हलब तूता की भारत यात्रा को जिस सताब्दी से संबंधित माना जाता हुआ थी कौन से सताब्दी थी तो वह 14 सताब्दी ओप्संस नमर यहाँ पर सी राइट एंसर होगा फरांसवा वर्नियर जिस देश से भारत आया था उसका नाम बताईए तो कौन से भारत आया था बार्टा नमर कोचंस का अंसर सभी का रहा है जान से अगला नमर सब्सक्राइब कि इबन बतूता कि अनुशार उसे मुलतां से दिल्ली की यात्रा में जितने दिन लगे थे उसक लोटेट करके रखिएगा इस परकार के प्रशन हंडेट पर्शन जो है आपसे यह पूछे जा सकते हैं तो तेरे नमर कोचंस का जबाब आपके सामने हैं चोदर नमर सवाल क्या है मुहमद बिन तूगलक ने दिल्ली की काजी नियुकति किया था मुहमद बिन तूगलक ने द पर रास्ते होकर इमनवत्ता सन 1333 में अस्थल मार्ग से पहुचा था कहां पर पहुचा था तो यह सिंग्ध पर पहुचा था अस्थल मार्ग से तो फटापर से मैं कोचंस करा रहे हैं टाइम बेस्ट आपका बिल्कुल भी नहीं हो रहा है तो एक लाइक और तो बनता है तहकीक एह हिंदी में किसकी यात्रा वितानत लिए है तो तहकीक एह हिंदी में जहें यह यह अलवरूनी की यात्रा वितानत लिए हैं ऑप्संस नमर ए 100% इसका राइट एंसर होगा नेक्सट कीटएंश कौन था मेगा स्थिनीज कौन था मेगास श्री निच 547 सवाल एक परकार की राज़भूत questa कौन है राज़भूत है मेगा सब्सक्राइज और 16 याद रिखिएगा 18 सवाल क्यों बठते हैं किताब जो है और रहला में किसकी यात्रा वितांत मिलती है तो यह इवन बतूता की मिलती है भारत के डांक ब्यवस्था का वर्रन अपने यात्रा वितांत में कौन किया था तो यह इवन बतूता ओप्शन्स नंबर बी राइट एंसर होगा किस यात्रा के विवरन के अधार पर फ्रांच निरंग कुषवाद का सिध्धान प्रतिपादिन किया यह 20 नंबर स्वाल में आपसे पूछे जाड़े और वर्नियार इसका राइट एंसर होगा ऑप्शन्स नंबर ए और आज का यह लास्ट कोच्छन्स आपके स्कीन के सामन प्रतिप्टर से आपका अगले क्लास के लिए कॉमेंट बॉक्स में पटापर से बोल दीजेगा कि कौन से सब्जेक्ट का कौन से चेप्टर से आपका पोच्छन्स जो है चाहिए तो फटापर से आपको मिल दाएगा अगले क्लास में तो मिलते हैं पर से अगले क्लास में तब तक लिए इतना ही बाइबाय एंटे केर जैहिन देन जय भारत